नमस्कार, आज का जो अपडेट है मैं पीछे वाली गौशाला से शुरू कर रहा हूँ। यहाँ पे जो गाय बैल हमने परमानेंट अडॉप्ट कर लिए हैं वो रहते हैं, पर इस समय हमारे पास जानवर ज़्यादा है तो जो ओवरफ्लो जानवर हैं वो भी यहीं पे हैं। तो सबसे पहले आपको मैं पिंकू से मिलवाता हूँ। पिंकू एक घाव के साथ आया था यहाँ पे साइड पे, इसको किसी ने या तो दरात मारी थी या कांटे वाली तार लगी थी, और ये अब घाव लगभग लगभग ठीक हो चुका है। काफ़ी दिनों से आप सुंदर का पूछ रहे थे, तो सुंदर अपना वही है। और अब तो हमारे पास एक ब्लाइंड गाय भी आ गई है, तो इसकी शायद कंपनी हो जाएगी। बाय the way आप देखेंगे कि पहले यहाँ पे सिर्फ ईंटें दिखती थी, तो इस समय हमने ठेका दे रखा है और यहाँ पे आ, मिट्टी दी जा रही है और ये जो सब कुछ है इस पर गोबर की लिपाई हुई है। ये सन्नाटा है। सन्नाटा काफ़ी जैसे जो टीनेजर ब्रैट टाइप लोग होते हैं ना, वैसा है। इसको कहीं ले जाओ तो ये बैठ जाता है धरना पे, इसको जूता पहनाओ तो ये जूता किक मार के उतार देता है। Does he also hit? No. और ये थोड़ा बहुत तो मारता भी है। संजू, संजू को तो बाहर इसलिए लाना पड़ता है क्योंकि ना लाओ तो चार्ली बहुत रोता है। तो आप लोग कह रहे थे इनकी दोस्ती ऐसी है जैसे नवाब और बाबा की। संजू का तो नाम भी संजू बाबा ही है। बाहर चलते हैं, मैं आपको संजू से भी मिलवाता हूँ। एक और गाय है कुकी जो अडॉप्ट हो रही है, मैं आपको इससे भी मिलवाता हूँ। ये सामने कुकी खड़ी है। कुकी का पीछे बहुत बड़ा घाव था, आपको याद होगा, और ये घाव अब लगभग लगभग ठीक है। अगले हफ्ते तक ये अडॉप्ट हो जाएगी। जंग बहादुर जी जिन्होंने हमसे ड्यूड अडॉप्ट किया है वही इसको अडॉप्ट कर रहे हैं, तो वो थोड़ा देसी इलाज भी कर लेते हैं। वैसे तो इसको सिर्फ हाई मैक्स ही लगानी है। इन सबको तो आप जानते ही हैं, बेबी, नैनो, वूली, सुंदर। इसमें सुंदर जो है, सुन सॉरी किंग <laughs> किंग जो है सबसे सुंदर है और इसलिए मेरे मुंह से सुंदर निकला। और किंग सबसे शांत भी है, इसका एटीट्यूड भी सबसे अच्छा है। बाकी ये जो तीन है ये तो थोड़े टेढ़े ही हैं। आ एंड चार्ली यहाँ पे सनबेद कर रहे हैं। आज मौसम अच्छा है, मानसून अब बस ख़त्म होने वाले हैं, धूपें ज़्यादा निकल रही हैं। ए Charlie, oh sorry, did I disturb your nidra? और ये दुर्गा है। दुर्गा का जो वुंड है पिंकू जैसा ही है जहाँ तक मुझे याद है। हाँ ये देखिए, और ये भी लगभग लगभग अब ठीक हो चुका है। चलिए तो अब हम वापस चलते हैं। रास्ते में मैं आपको कंस्ट्रक्शन भी दिखाता हूँ। ओ संजय जी भी हैं यहाँ पे। थोड़ी थोड़ी शर्म है, मिट्टी मिट्टी देने से पहले आपने वो कराने थे स्विच बोर्ड नीचे। इन्होंने, मैं आपको दिखाता हूँ क्या किया है, रुकिए, तब शायद तब इन्हें थोड़ी शर्म आए। ये देखिए, ये ये पंखे के वो हैं रेगुलेटर।
डाले हुए
यहाँ पे एक एवरेज कद वाले आदमी का हाथ नहीं पहुँचता, ठीक है। पता नहीं ये रेगुलेटर क्यों लगे हैं यहाँ पे, और ये नीचे करे नहीं है।
वो लगा दिया ना। करा दी वो लगा बोर्ड लगा दिया ना।
हाँ। और मिट्टी हो चुकी है। खैर अच्छा बाय the way ये फ़र्क है, ये मिट्टी है और यहाँ पे गोबर की दड़ाई हो गई है। ये देखिए, ये फ़र्क है, अगर आपको नज़र आ रहा हो तो। नहीं आ रहा तो आप जब यहाँ पे आएंगे तब हम आपको दिखाएंगे। तो इसमें हमारा कितना सीमेंट की खपत बचती है। नमस्ते जी। ओके, तो अब हम वापस अपना जो मेन एरिया है, अंदर एनिमल एरिया, वहाँ चलते हैं। By the way green house तो इस समय बिल्कुल जंगल बना हुआ है। इसमें से सिर्फ हम मिर्चें उतार रहे हैं। तो एलापिनियो हम सॉरी not एलापिनियो, आबानेरो जो मेक्सिको की मिर्ची होती है वो हमने इसमें उगा रखी है। पर खैर फ़िलहाल मैं आपको थोड़ी कंस्ट्रक्शन दिखाता हूँ। ये जो बिंद्रेश है और दौलत राम है, इनके लिए जो स्टाफ क्वार्टर बन रहे हैं ये लगभग रेडी हैं। अब मैंने आपको बताया हमें कंस्ट्रक्शन में जितना सामान पुराना मिल जाए, तो किसी के यहाँ ये पुरानी खिड़कियाँ थी तो ये हमने ले ली, ये इनकी किचन में लग गई हैं एज it is. और ये जो कमरा बन रहा है ये जो है ये सीड स्टोरेज के लिए बन रहा है। ओके सॉरी, यहाँ पे हमें चाबी लेनी पड़ेगी। अब ये वीडियो भी है तो क्योंकि अनएडिटेड, तो मैं आपको एक और बात बताता हूँ जो आ, हो क्या रहा है कि आजकल हमें बड़ी ईमेल्स आ रही हैं कि कहीं तो किसी कोर्ट ने शायद ये कहा है कि कुत्तों को आ, शहर से निकाल के बाहर कर दिया जाए। अब ये मुझे बात थोड़ी अटपटी लगी, एक तो क्योंकि जो न्यूज़ पढ़ी तो उसमें वो कोरोना के मास्क पहने और कुत्तों को बाहर करें, दोनों बातें इकट्ठी हैं। तो मुझे नहीं पता कि ये मीडिया रिपोर्ट सही है या गलत है, पर अगर ये सही है तो जहाँ तक मुझे पता है कि कानूनन तो आप एनिमल्स को ऐसे डिस्प्लेस नहीं कर सकते। बाकी मैं वकील नहीं हूँ, ज़्यादा मैं इस बारे में कहना चाहूँगा नहीं। तो खैर बाकी पता है कुछ संस्थाएं हैं जैसे फियापो करके एक है, वो federation of Indian animal protection organisation, वो बड़ा ये लीगल मैटर हैंडल करते हैं। तो अगर आपको कोई भी ऐसा लीगल मैटर लगता है कि भाई जिसके बारे में आवाज़ उठानी चाहिए तो आप फियापो से ज़रूर बात करिए, ठीक है। फिर पीटा इंडिया से बात करिए। हम लोग तो animal rescue हैं और जो हमारी कहानियाँ होती हैं वो जो हमारे यहाँ पे हो रहा है उसके इर्द गिर्द ज़्यादा रहती हैं। खैर अब मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे तीन जो मुर्गियाँ होती हैं जो लोग काट के खाते हैं वो वाली कोई छोड़ गया था, अलिफ, लैला और मटको। अब इनकी ये बड़ी शॉर्ट लाइफ होती है, तो अब इसमें से सिर्फ मटको बचा है। मटको अकेला है। हम सोच रहे थे कि भाई मटको के लिए क्या करें, मटको के लिए क्या हम कहीं से फिर एक फ़ीमेल खरीद के लाएं, पर चक्कर यह है कि दुकान पे जाओ तो उन्हें पता नहीं होता कि कौन सी फ़ीमेल है और कौन सी मेल। मटको आज तो तू भाई अच्छा उदास है ना, तो इसलिए फ्रेंडली हो गया या पता नहीं गुस्सा निकालने वाला है मेरे पे। पर खैर हमारे को मैक्लोडगंज से फ़ोन आया। हाँ मटको का तो पता है मेल है, मैं कह रहा हूँ कि अब लेने जाते हैं इसके लिए तो नहीं पता लगता ना कि फीमेल या नहीं।
तो नहीं पता लगता,
तो लेकिन मैकलॉड से कोई आ, किसी ने रेस्क्यू की हैं दो मुर्गियाँ तो वो लेके आएंगे तो ये बात बन जाएगी। चलिए देखिए भगवान हर किसी को मतलब देख रहा है। <laughs> ये देखिए ये देखिए मटकों की बदतमीजियाँ देखिए। <laughs> बिंद्रेश ये घास यहाँ पे नहीं है वहाँ पे ऐसा क्यों? अच्छा हम काट रहे हैं। ओके ओके चलिए एनिमल एरिया चलते हैं। ये रास्ता मैं अक्सर लेता नहीं हूँ तो मैं आपको ये इस रास्ते में अपना मेडिटेशन एरिया भी दिखाता हूँ जो लोग हमसे नए जुड़े हैं। और आप देखेंगे कि हमारे यहाँ जगह जगह केले के पेड़ लगे हैं तो हमारे पास मतलब पूरे साल देसी केलों की सप्लाई रहती है। खाने के लिए भी अच्छे हैं और केले का तो एक टुकड़ा मुंह पे लगा लो तो फेस मास्क भी बन जाता है। अब ये बाय the way बारिशें ख़त्म होंगी तो हम ये सब शुरू करेंगे दोबारा। हम ये गोबर के बनाते हैं छोटे ब्लॉक्स, बीज वगैरह शुरू करने के लिए, गोबर के गमले, पेड़ वगैरह शुरू करने के लिए। ओके, और ये हमारा मेडिटेशन एरिया है। फ़िलहाल तो इस समय ये उपयोग में नहीं है क्योंकि इस मौसम में मच्छर वगैरह इतने हो जाते हैं। ये जहाँ पे कुछ नहीं उगता वहाँ पे हमने हल्दी उगा रखी है, ये हाथी घास उगी और अमरूद लगा, इसी तरह वो लगा शहतूत का पेड़। ये सब गाय के लिए बड़ा काम आता है, नॉट अमरूद, पर जो शहतूत का पेड़ है, हाथी घास है। ठीक है, अब हम लार्ज एनिमल रिकवरी एरिया में चलते हैं और वहाँ पे जो अपडेट्स हैं वहाँ के अपडेट्स मैं आपको देता हूँ। पता है क्योंकि ये अनएडिटेड वीडियो है ना तो बहुत प्रेशर सा आ जाता है मेरे पे भी कि भाई सोच समझ के बोलो क्या बोलना है, एडिट तुम कर नहीं पाओगे। ओके, सबसे पहले तो मैं आपको डीजल से मिलवा दूं क्योंकि डीजल मुझे यहाँ पे डीजल की पर्सनालिटी वाइज मुझे डीजल ज़बरदस्त लगता है। काफ़ी गुड लुकिंग है डीजल, किसी ब्रांड का वो हो सकता है ये मैस्कट। इसकी पूंछ में, पूंछ किसी ने काट दी थी, हाँ हाँ छुपा ले। ये हमने काफ़ी हद तक हील हो गई है, जरा सा जरा सा, अच्छा इसमें पट्टी बंधी हुई है, मैंने कहा कि ये तो ऑकवर्ड सी लग रही है, ये पट्टी बंधी हुई है, पर ये बस इसमें जरा सा रह गया। बेटी जी जाहिर सी बात है। हनुमान जी अभी भी यही हैं। साहिल, हनुमान जी कब जाएंगे? ओ राइट, ये बारिशों के बाद इसका ठीक होगा क्योंकि जब ये बैठता है तो इसका घुटने पे जो पस सी बन गई है, जो उस दिन डॉक्टर अंकित ड्रेन कर रहे थे, हमने वीडियो किया था। मिमी को आप जानते ही हैं। बेटी जी अगेन मेरे कपड़े खा रही है। वेट, ये तो फर्राटा जैसा है। हाँ, कोलगेट। ये जिसकी भी ये स्ट्राइप दिखती है ना मुझे, जैसे सन्नाटा की भी ऐसी स्ट्राइप है तो वो मुझे फर्राटा जैसा ही लगता है। ओके, कोलगेट का तो मैंने आपको बताया था, कोलगेट की रिकवरी ठीक चल रही है।
This is a new guy, needs a name.
ये नया बच्छू आया है, मैं इसके बारे में कुछ भी नहीं जानता, इसका नाम आप रखिएगा। ये कांगड़ा से आया है, इसके पैर में चोट लगी हुई है, जाहिर सी बात है क्योंकि इसने शू पहना हुआ है। ये बैठा चेस। साहिल तू कहाँ जा रहा है? तूने तो अपडेट देने हैं सारे।
Chest is healing?
Chess सबका मेरे को एस्टिमेटेड रिकवरी टाइम भी बताता जाना, मैं सबको बता दूँ।
चेस्ट को मतलब दो हफ्ते मतलब
साहिल कह रहा है कि चेस को दो हफ़्ते लगेंगे, इसके पीछे ये कौन है? टोफू के बड़ा भाई टाइप।
मोरिंगा।
हाँ मोरिंगा। ओ मोरिंगा का तो मैंने आपको बताया था, मोरिंगा का जब तक इन्फेक्शन नहीं हील होगा ना पैर में, तब तक इसका प्लस्तर नहीं हो सकता।
इसका फ्रैक्चर है ना।
तो ये तो एक लंबा केस है।
और ये है
ये है राधा,
कोलगेट।
Oh, this is Colgate. Who's that then?
तो सॉरी वो सोनू है,
सोनू। वो सोनू
Sono, sorry.
सॉरी जिसको मैंने कोलगेट कहा था वो सोनू है, और ये कोलगेट है। कोलगेट का तो ये इलाज चल रहा है। कोलगेट का मैंने आपको बताया था कि हमें लगा था कि इसके दाढ़ में प्रॉब्लम है, पर इसके आम की गिटक फंसी हुई थी। टोफू, टोफू को कुछ नहीं है, टोफू बस यहाँ पे वो है हमारी फेवरेट, ये अडॉप्टेड है हमारी। ओके यार, सी, सीता का आज हमने वो कराना है आ, बात, क्योंकि हम धूप निकलने की वेट कर रहे थे। अब इसको आज अच्छे से हम गर्म पानी से नहला के फिर ये पूरी साफ हो जाएगी, फिर हम इसकी फोटो शूट करेंगे।
ये पहलवान।
पहलवान का मैंने आपको बताया था कि इसके जांग में एक काफी बड़ा कट सा है, ये रहा।
जल्दी अभी।
ओके, तो ये तो इसमें कोई बहुत मतलब ये छोटा होता जा रहा है, सूखता जा रहा है, तो ये इसकी भी रिकवरी ठीक चल रही है। डार्क चॉकलेट को भी जंग बहादुर जी ने अडॉप्ट करने की इच्छा जाहिर करी है, पर वही है कि अब ये जो अडॉप्ट हो रहे हैं ना, तो ऐसा नहीं है कि ड्यूड की तो लाइफ अच्छी है, ड्यूड तो भैया घूमेगा, ड्यूड तो भैया बेडरूम में बैठेगा, अब गाय रहेगी काउ शेड में बंदी रहेगी, गाय होगी प्रेग्नेंट, तो अडॉप्ट तो हो रही है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि इसकी ज़िंदगी कोई बड़ी बेहतर हो जाएगी।
बेचारा।
बेचारी का क्या स्टेटस है?
ये अभी पंद्रह दिन बाद चेक है इसका।
अच्छा, बेचारी पंद्रह दिन बाद पालमपुर जाएगी। जब रीचेक होगा साहिल तो इसका एक्सरे होगा, तो वहां पे एक्सरे होता है। तो हमारे लोग जो है ना रोटेट कर करके जाते हैं भाई, रेडिएशन एक्सपोजर भी ज़्यादा हो जाता है। वैसे तो इनके पास लेड एप्रन्स हैं। ये तो वो है ना जो वेरोनिका की मदद से हुआ था। इसका क्या, ये तो बड़े टाइम से है।
हाँ जी, ये भी मंडे को जा रही है।
ये मंडे को रिलीज है, मंडे को रीचेक के लिए जा रही है।
नहीं, प्लास्टर खुल जाएगा।
सॉरी, फिर इसका प्लास्टर खुल जाएगा।
प्लास्टर खुल जाएगा।
New blind girl.
ये तो वो है, इसका हमने नाम अभी नहीं रखा ना, ब्लाइंड का, ब्लाइंड का होगा नहीं, सॉरी आई वाज आस्किंग जो, तो ऑफ कोर्स मुझे जवाब नहीं मिला। आ, ये वो है जो ब्लाइंड है, अभी हमें हंड्रेड परसेंट नहीं है कि ये कैटरैक्ट की वजह से ब्लाइंड है या एक और मेडिकल कंडीशन है कॉर्निया रिलेटेड जो डॉक्टर अंकित बता रहे थे उस वजह से ब्लाइंड है। तो आ, ये पालमपुर के लिए जाएगी अभी चेकअप के लिए, तो इसने भी पालमपुर चेकअप के लिए जाना है, फिर हमें पता लगेगा। पर ज़्यादा चांसेस यही है कि ये नहीं देख पाएगी और ज़्यादा चांसेस यही हैं कि हम इसको फिर परमानेंट अपने साथ रखेंगे और इसकी और सुंदर की होपफुली वो रहेगी।
ये सिद्धबाड़ी से जो आया है घोड़ा, काफ़ी सुंदर है ये। अब आ, कायदे से ये यूथनेजिया केस बनता है बिकॉज़ इन लोगों का जो फ्रैक्चर है वो हील तो होता नहीं। फिलहाल हमने इसको सपोर्ट इसलिए दे रखी है कि इसका इन्फेक्शन ठीक हो, ताकि उसके बाद हम इसकी एम्प्यूटेशन कर सकें और फिर हम इसको देख सकें कि इसका कोई आ, हम एक आर्टिफिशियल लिम्ब लगा सकते हैं नहीं। हमने आज तक ऐसा कभी कुछ किया नहीं है, तो let's see.
He needs a name.
Sorry, इसको भी एक नाम चाहिए।
He needs a name.
तो अब आपने एक तो जो हमारी ये ब्लाइंड गाय है इसका नाम सजेस्ट करना है, इस घोड़े का नाम सजेस्ट करना है, और मैंने आपको शुरू में एक बच्छू दिखाया है उसका नाम सजेस्ट करना है, ये ये वाला बच्छू जो है, ठीक है। ओके लेट्स सी केनल्स में, हे ये तो मानसून है।
Yeah.
ओह नो, मानसून तो पहचान में ही नहीं आ रहा, मानसून के तो इतने बाल आ गए हैं। अरे वाह। तो वैसे यहाँ वाला मॉन्स, जैसे जैसे हमारा यहाँ वाला मानसून सीजन खत्म हो रहा है, इस वाले मानसून के पूरे बाल आए। मानसून, मानसून भाई शक्ल तो दिखा। Okay okay Nancy, Nancy आज ठीक होके जा रही है।
She's releasing today.
नैन्सी, नैन्सी के पीछे वाली साइड पे एक घाव था, नैन्सी आज रिलीज हो रही है। हे बेगम, बेगम और मैंने आज एक वीडियो शूट करना है। बेगम हाय बड़ी। अब ये बेगम बहुत ज़्यादा प्लेफुल हो गया है, बहुत ही ज़्यादा। उस दिन इसका वीडियो शूट करना था मुझे, तो भाई मतलब मैं रो पड़ा, इतना ज़्यादा ये चंचल हो चुका है। इस समय ये तो अंदर ड्रामा कर रहा है कि वो मैं बेचारा सा हूँ, क्योंकि इसको पता है ये कैमरे पे है, सहानुभूति के लिए ड्रामा हो रहा है ये।
This is Gubara.
भाई साहब ये जो ड्यूड की कैनल है इसकी तो हालत खराब करके गया है वो। ये गुब्बारा है, गुब्बारा एक स्किन कंडीशन के लिए आया है, इसको सारी खुजली हो रखी है, मेंज सॉरी। और जब ये ठीक, इसको भी ठीक होने में थोड़ा टाइम लगेगा। मेंज केसेस में क्या होता है कि ठीक होने के बावजूद ये रिलैप्स कर जाते हैं अगर सड़क पे जाते हैं तो। पर अब, अब आप देखो ना इसको कौन ही तो अडॉप्ट करेगा, क्योंकि भाई हम तो अब यहाँ पे यही है कि धर्मशाला एरिया में, सिद्धबाड़ी एरिया में कोई अडॉप्ट कर ले तो, या कोई दिल्ली से आके इसको ले जाए, क्योंकि दिल्ली, मुंबई, पुणे ये जो सारे शहर हैं जहाँ पढ़े लिखे लोग ज़्यादा हैं वहाँ तो अडॉप्शन हो जाती है, आगे पीछे अडॉप्शन थोड़ी मुश्किल है। ये साहब कल आए हैं, इनकी कहानी क्या है कि एक मैडम ने इनको रेस्क्यू तो कर लिया, फिर वो यहाँ ले आई कि भाई अब मैं इसको रख नहीं सकती तो आप रखिए। तो हमने कहा कि जी हमारे पास जगह नहीं है, हमने इसको प्रतिभा जो हमारी फ्रेंड है पालमपुर एनिमल वेलफेयर वाली, उसने इसको फॉस्टर करा या कराया, लेकिन तब भी इसकी कोई अडॉप्शन हुई नहीं। और अब ये देखिए एक कांगड़ा एनिमल वेलफेयर करके जो एक व्हाट्सएप ग्रुप है, वैसे तो बड़ा एक्टिव है, ये रेस्क्यू वो रेस्क्यू, अडॉप्शन के नाम पे वो लोग भी चुप हो जाते हैं।
तो फाइनली वो फॉस्टरिंग भी नहीं हो रही, अब ये यहाँ पे आया, अब हमें पता नहीं इसका क्या करें। रिलीज इसको कर नहीं सकते, ये अबैंडन्ड पेट है और अडॉप्शन इनकी मुश्किल है। और अभी जो यूएस डॉग्स गए हैं हमारे, जो चौदह सौ डॉलर लगते हैं, हमें लगा था कि दो हज़ार डॉलर लगेंगे। एक एक कुत्ते के चौबीस सौ के करीब डॉलर के करीब हमारा खर्चा आ रहा है, शायद उससे थोड़ा ज़्यादा ही, क्योंकि इस समय यूएस में भी कस्टम्स वालों को पैसे देने पड़ रहे हैं और न जाने क्या क्या। और दस कुत्ते गए हैं, जिसमें तीन अमेरिका गए हैं, सात अभी भी इंडी लव नामक फॉस्टर में है दिल्ली में। Hey Joe, can I see the puppies? Okay. You go by Shiny.
Hi.
Hi. Shiny ने हमें ज्वाइन किया है एनिमल एनरिचमेंट के लिए। You want introduce the puppies? और जो वुड, जो भी।
Okay.
Okay, code name Socks. वैसे इनका नाम है Mini. Mini is a boy girl.
Girl. Both girls.
So अब आप देख रहे हैं ये भी अडॉप्शन के लिए है। एंड then
This is Mo.
ये मो है, Mo is not looking good. मैं आपको पहले प्रिपेयर कर दूं, I don't think Mo will make it. अब
We lost uh Miney yesterday.
और जो कह रही है कि कल माइनी की डेथ हो गई। ओके जो, let's go to the dog area. Sahil तू आएगा वहां पे?
कुरियर आए हैं, ये बड़े बड़े हैं।
ओके, आप लोग बिल्लो का पूछते रहते हैं, ये आज पकड़ में आई है कैमरे की। हे बिल्लो, कुछ कहना तेरे पास? कहने को है नहीं, मुझे पहले अंदर आ जाने दिए। ओके,
Pinky.
पिंकी तो एकदम मैं पहचान जाता हूँ। पिंकी की भी स्किन कंडीशन है। पिंकी भी जब हील हो जाएगा या हो ज, हो जाएगा, हो जाएगी शायद, हो जाएगा। पिंकी जब हील हो जाएगा तब ये भी रिलीज ही होगा। खैर, अगर आप लोगों में से कोई भी अडॉप्शन के लिए आना चाहता है तो प्लीज़ आइए। साढ़े नौ से बारह हम खुले हैं। अगर आप कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में हैं तो आइए। डग, डग की, डग का वूंड, डग को खोल सकते हैं ना, अंदर जा सकते हैं। डग का वूंड मैं दिखाना चाहूंगा, इसका इतना बड़ा वूंड था ना पहले।
हाँ हील हो गया।
हे डग, कहाँ पे है वूंड?
ये साइड में करता रहता है।
ये देखिए डग का वूंड आपको याद होगा यार, इतना अंधेरा सा है ना यहाँ। डग का वूंड काफी डीप था, याद है, इसने स्टिचेस निकाल दिए थे और अब बस ये लाइन सी बची है। अब डग को बस स्टरलाइज करना और रिलीज करना है।
We can't go in with Parvat because he's being really aggressive.
हाँ।
Okay, ये पर्वत है ना,
क्या बस काटता है।
पर्वत, पर्वत, पर्वत काटता है थोड़ा। और पर्वत का क्या है कि इसको काफी दूर से वो फंड रेज करके लाए थे एक भैया। ए, कोई बात नहीं, इसका स्पाइन जो है, इसकी स्पाइन में इशू था, पर अब इसने धीरे धीरे चलना शुरू कर दिया है। मैं इसका अपडेट वीडियो एक डालूंगा, तुम तुषार को कहना कि इसका एक चलते हुए का वीडियो, ठीक है, ले लेगा।
Yeah, he's even putting Full weight on one of his back legs, like he's stepping normally with it. So.
जो कह रही है कि अब ये पीछे वाले पैरों पे भी वो डालेगा। मैं को ये वीडियो 20 मिनट का ही रखना है, अब 18 मिनट तो हो गए हैं। स्काई तो आपको मैंने अपडेट दिया था कि स्काई का वूंड मच बेटर है, लाइव पे दिखाया था। इसके पैर, जो इसका पैर एम्प्यूटेड कटा हुआ है, जिसकी एम्प्यूटेशन हो रखी है, उसमें भी घाव है। तो देखते हैं, अब स्काई को स्काई को रिलीज नहीं कर सकते, स्काई प्रोबेबली यहीं रहेगा। और अगर आप इसको अडॉप्ट करना चाहें तो। हाय रिंकी, रिंकी भी हम बस इसकी अडॉप्शन की वेट कर रहे हैं। रिंकी की चोट तो ठीक हो चुकी है ना।
ये देवदास।
देवदास, देवदास का तो ये रीचेक के लिए जा रहा होगा कब?
हाँ जी। ये मंडे को जाना चाहिए।
देवदास के लिए आप लोगों ने प्रोडक्ट्स वालों से हुप आर्ट खरीद के फंड रेजिंग करी थी, आपको याद होगा। तो देवदास ने अब मंडे को जाना है रीचेक के लिए। तो, तो मेरे ख्याल से एक गाय एक डॉग जा रहा है, एक गाय और एक डॉग पालमपुर जाएंगे मंडे को।
हाँ जी। और बेगम जाएगा।
हाँ बेगम, तो दो डॉग्स जा रहे हैं।
बेगम।
और इसको हम रिलीज करने से पहले स्टरलाइज करेंगे। एंड अडॉप्टेबल्स में अब क्राउड बदल चुका है, क्योंकि हम मैंने बताया था कि डॉग्स हमारे दिल्ली चले गए हैं। ये बैठी डॉली, ये काफ़ी अखड़ूस है और मुझे तो मुझे नहीं पसंद करती, ये बड़ी पिकी है फ्रेंड्स बनाने में।
Tims, come here.
और sorry, I keep forgetting the pink one's name, Kiki. ये रही कीकी, ए, और ये रही हनी बनी। तो देख रहे हैं आप, ज़्यादातर जो फीमेल्स ही रह जाती हैं अडॉप्शन के लिए। टिमसी जो है काफ़ी ओल्ड है, इसलिए हम इसको रिलीज़ नहीं कर रहे और हम चाहेंगे कि इसको भी घर मिल जाए। तो खैर इतना ही अपडेट था। अब आप लोग एक ज़रूर वो करिएगा, हम ये अपडेट जो है Facebook पे तो डाल ही रहे हैं, हमारा यूट्यूब पे भी एक चैनल है youtube dot com slash peepal farm, तो आप वो भी प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। और हम आपको नेक्स्ट हफ्ते पूरा अपडेट देंगे और बाकी छोटे मोटे जो अपडेट हैं वो तो हम बीच में देते ही रहते हैं। Thank you so much, bye.